कैसर गंच लोकसवा सीट से बीज़पी उमिद्वार और बीज़पी सांसत ब्रिजभूशन शरन सिंग के बेटे करण भूशन ने कैसर गंच से अपना नावानकन दाखिल किया है बता दे कि भाजपा ने अपने कैसर गंज के मौजूदा सांसत प्रिजभूशन शरन सिंग को खटा दिया जिन पर माईला पहलवानों द्वारा यौन उत्पीरन का आडोप लगाय गया था और उनके बेटे करण को सीट से मैदान में उता रहा है बता दे कि करण भूशन सिंग की करें तो वो ब्रिजभूशन सिंग के सबसे छोटे बेते हैं जिनोंने लगतार तीन बार उत्प्रदेश की सीट जीती है 2019 के लोगसरा चुनाव में ब्रिजभूशन कैसर गंज से दो लाख वोटों से चुनाव जीते थे वही करण भूशन सिंग वरतमान में उत्यप्रदेश कुष्टी संग के अध्यक्ष है और गौंडा के नवाव गंज में सहकारी ग्राम विकास दांग के अध्यक्ष भी है केसर गंज लोगसरा सीट से बीज़ेपी उमिदवार और बीज़ेपी सांसा ब्रिजभूशन शर्ण सिंग के बेटे करन भूशन ने कहा किया मेरे जीवन की सबसे बड़े च्षणों में से एक है यह वास्ता में अच्छा लगता है मैं केसर गंज के लोगों को धन्यवाद देना चाहता हूँ और उनसे अनुरोद करता हूँ कि वे ऐसा करते रहे उनका आश्रवाद मुझ पर बना रहे युतना अपनों प्रोद करता है